अस्सलाम वालेकुम, I am Hina Sahar. How are you? Hope you you will be fine. दोस्तों, सबसे पहले तो अगर आपको मेरा चैनल में अगर आप पहली दफ़ा आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर देना और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर देना। चलें हम अपना नया लेसन शुरू करते हैं। तो हमारा लेसन है आज pronoun और उसकी किस्में, इसमें ज़मीर और उसकी किस्में। A pronoun is a word that is used instead of noun or noun phrase. इसमें ज़मीर उस अल्फाज को कहते हैं जो किसी नाम की जगह पर इस्तेमाल होता है। ठीक है, समझ आ गई। Pronoun refer to either a noun. ये बाकी चीज़ें आप रीडिंग कर लेना खुद, मैंने बस आपको इतना बता दिया है कि pronoun जो है वो कहते किसको हैं, इसमें ज़मीर जो है वो कहते किसको हैं। ठीक है, अब यहाँ पे types of pronoun हैं, तो types of pronoun मतलब किस में है इसकी, personal, possessive, reflexive, reflect reflexive, reciprocal, demonstrative, indefinite, relative और इंट्रोगेटिव pronoun. ठीक है, अब जो मैंने यहाँ पे types लिखी हुई हैं, इन types के बारे में वन बाय वन हम रीडिंग करते हैं। तो चलें, सबसे पहले आता है personal pronoun. Personal pronoun होता है जो अपनी ज़ात के मुतालिक होता है। जैसे personal pronoun are use for a specific object or person and they change their form to indicate the different gender, number, case and person. समझ आ गई। Personal pronoun क्या होते हैं, जो ख़ास शख्स या ख़ास चीज़ के लिए इस्तेमाल होते हैं और ये जो है अपना फॉर्म चेंज, इसमें लिखा फॉर्म चेंज करते हैं। फॉर्म चेंज का मतलब जैसे कोई नाम लगा ले तो उस नाम की जगह पे आप लिख दें ही, she, it, इस तरह के pronoun को personal pronoun कहते हैं। जैसे नीचे जेंडर है तो जेंडर का क्या मतलब है, he went to the market, तो he is used for the male gender, he जो है वो एक आदमी के लिए इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, other example are his, him, he, ये इसकी एग्जाम्पल है। She is doing the laundry, तो she is use for the female gender, ये मुअन्नस के लिए इस्तेमाल हुआ है। अदर एग्जाम्पल are हर और हर्स। ठीक है, मतलब ही, she, it और फिर ही, she, it के आगे भी जो pronoun होते हैं his, him, he, her, hers, इसको personal pronoun कहते हैं। अब आपको समझ आ गई है कि personal pronoun किस तरह इस्तेमाल होता है। Personal pronoun होते हैं किसी ख़ास चीज़ या शख्स के जगह पे जो इस्तेमाल होता है, किसी ख़ास शख्स या चीज़ के नाम की जगह पे जो इस्तेमाल होता है, जो उनकी फॉर्म को चेंज कर देता है। अब यहाँ possessive pronoun, इस तरह पॉजेसिव नाउन भी था जिसको मैंने आपको कहा था कि जिसके पीछे अपॉस्ट्रॉफी लगता है, जो का के की जिसका होता है, तो वही सेम मीनिंग इसका भी है। तो possessive pronoun is a type of pronoun that originate from personal pronoun type that indicate position quality for any comparative relationship.
ठीक है। अब possessive possessive pronoun का मतलब है मलकियत ज़ाहिर करना, सही है। जो सिंपली वो बताते हैं, मैंने पॉजेसिव नाउन में भी ये कहा था जिसमें अपॉस्ट्रॉफी लगता है, इसमें अपॉस्ट्रॉफी तो नहीं लगता, लेकिन इसमें yours, mine, theirs, her, whose, इस तरह के अल्फाज होते हैं, तो ये मलकियत को ज़ाहिर करते हैं। जैसे this is my spectacle and yours, ये मेरी ऐनक है और तुम्हारी, स्पेक्टिकल कहते हैं नज़र की ऐनक को, ठीक है। Mine, this car is mine और एंड एंड तो समझ आ गई। दियर्स का कैसे होगा? इम्प्रूव your mistake first, अपनी गलती को पहले इम्प्रूव करो, then talk about theirs, ठीक है। अब यह है reflexive pronoun. अब reflexive pronoun किस में होते हैं? जिसमें myself, itself, herself, yourself, इस तरह के अल्फाज आते हैं, ठीक है। Reflexive pronoun are whose that end in self. Reflexive pronoun वो होते हैं जिसके एंड में सेल्फ आता है, उसको reflexive pronoun कहते हैं, ठीक है। सिंगुलर रिफ्लेक्सिव में होता है myself, itself, herself, yourself, और प्लूरल में आते हैं yourself, themself, ourselves, ठीक है। मैंने आपको शॉर्ट एग्जांपल यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो आप खुद ही डाउनलोड करके रीडिंग कर लेना, लेकिन मैंने आपको शॉर्ट एग्जांपल इसकी बताई है कि reflexive pronoun वो pronoun होते हैं जिसके एंड में सेल्फ आता है। सही समझ आ गई। और दोस्तों मैं आपको बार बार यही कहती हूँ कि अगर आपको किसी जगह पे किसी टॉपिक पे समझ नहीं आती तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बता दिया करें। इससे एक तो मुझे अपनी गलती समझ आ जाए करेगी कि मैं किस जगह पे गलत हूँ, और दूसरा मैं आपको दोबारा बताने में ज़्यादा अच्छा महसूस करूँगी। अब यहाँ पे रिसिप्रिकल pronoun, अब ये रिसिप्रिकल pronoun कौन से होते हैं? जिसमें ईच अदर और वन अनदर ऐसे अल्फाज आते हैं। Use reciprocal pronoun when the subject and object are the same people. ठीक है, जो जुमले का subject और ऑब्जेक्ट जो होता है वो एक ही बंदा होता है, लेकिन वो एक ही बंदा दो, लेकिन ठीक है, but you are referring to the two way relationship, लेकिन आप उनकी जो रिलेशनशिप होती है उनको दो जगह पे रेफ़र करते हैं। ठीक है, जैसे मैंने एग्जांपल दिया, Tom and Sara work with each other. Tom और सारा जो है वो एक दूसरे के साथ काम करते हैं। ठीक है, तो टॉम और सारा जो है वो जुमले का subject भी हो गया और जुमले का ऑब्जेक्ट भी हो गया। मैंने ये जूम करके आपको बताया इसीलिए कि आपको सही समझ आ जाए। थ्री और मोर पीपल में कैसे होता है? Work in a group, help one another. When my family had dinner we told one another about our jobs. ठीक है, हम सब ने एक दूसरे के साथ अपनी जॉब के बारे में बात की है। तो जिस pronoun के एंड में ईच अदर, वन अनदर ऐसे अल्फाज आ जाएं उसको कहते हैं रिसिप्रिकल pronoun. समझ आ गई है? रिसिप्रिकल pronoun जिसका subject और ऑब्जेक्ट एक ही होता है।
अंडरस्टैंड? समझ आ गई दोस्तों? चलें आगे बढ़ते हैं। डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun. अब ये डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun क्या होता है? Demonstrative pronouns are words that show which person or thing is being refer to. Demonstrative pronoun वो pronoun होते हैं जो शो करते हैं कि कौन सा बंदा या कौन सी चीज़ किसके मुतल्लिक बात कर रहे हैं, ठीक है। This the demonstrative in English are, English में डिमॉन्स्ट्रेटिव को कहते हैं दिस, दैट, दीज, दोज, ठीक है। जिस जगह पे दिस और दैट और दीज और दोज ऐसे अल्फाज आए इनको डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun कहते हैं। एग्जाम्पल देखें, this apple is good, I like those houses. ये सेब अच्छा है और मुझे वो घर अच्छे लगते हैं। The modifies apple are those modifies house, ठीक है। दिस जो है वो एप्पल को मॉडिफाई कर रहा है और दोज जो है वो हाउसेस को मॉडिफाई कर रहा है। तो डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun क्या हो गया? जो किसी चीज़ या किसी जगह की रेफर को बयान करता है, ठीक है, कि ये इसका ताल्लुक किस चीज़ से है, ठीक है। अब सेब का ताल्लुक है दिस मतलब नज़दीक से हम बात कर रहे हैं और हाउसेस को हम दोस्त से कह के मुखातिब करें मतलब वो दूर, तो इस तरह की नज़दीकी और दूरी जो जिसमें आती है उसको कहते हैं रिसिप्रोकल pronoun. अब ये indefinite pronoun है, तो indefinite pronoun बेसिकली आपको अच्छी तरह पता है कि इंडेफिनिट क्या होते हैं, जो डायरेक्टली किसी शख्स या चीज़ के बारे में बात नहीं करते, उसको किसी और तरीके से उसका जिक्र करते हैं। जैसे indefinite pronoun is a person that does not refer to a specific person, place, thing, ठीक है। Some indefinite pronoun are compound word और सम, एनी, नो, एवरी वगैरह, ठीक है। जिसमें पीपल, थिंग्स और पर्सन में देखें, पीपल में आता है सम वन, सम बॉडी, थिंग में आएगा सम थिंग, प्लेस में आएगा somewhere, anything, anybody, any, anywhere, anyone, no one body, nothing, no number, everyone, everybody, everything, everywhere. जिस pronoun में इस तरह के अल्फाज आ जाएं, any one, everybody, any, nothing, इस तरह के अल्फाज आ जाएं, every one, everybody, everywhere, ऐसे pronoun को indefinite pronoun कहा जाता है, ठीक है। Someone was sitting on the sofa, can you do something, ऐसे अल्फाज को indefinite pronoun कहा जाता है। अब ये relative pronoun, तो रिलेटिव तो डेफिनेटली आप जान चुके हैं कि रिलेटिव तो कहते हैं रिश्तेदारी को, ठीक है, किसी चीज़ को उसका करने के लिए, जैसे कौन, किसका, कहाँ, क्या, ऐसे अल्फाज को relative pronoun कहते हैं। Relative pronoun to use to join और relate, relate to different clauses, ठीक है, जो मुख्तलिफ, जो दो डिफरेंट क्लॉसेस को आपस में ज्वाइन करे या दो बंदों को आपस में ज्वाइन करे, ठीक है, क्लॉज क्या होता है ये मैं आपको अपने अगले लेक्चर में बताऊंगी। वैसे क्लॉज कहते हैं दो लफ्ज़ों को आपस में, जब दो जुमलों को आपस में जोड़ के एक बनाते हैं जिसमें एंड और बट आते हैं, ऐसे जुमलों को ऐसे जुमलों को क्लॉज कहा जाता है। ठीक है, मैं आपको आगे बताऊंगी, मैं थोड़ी बहुत आपको बता दिए। लेकिन यहाँ relative pronoun में ये who, whom, which, whose, where, when, why, what, that, that ऐसे अल्फाज आते हैं। थोड़ी बहुत मैं आपको जुमले पढ़ के बता देती हूँ, बाकी आप रीड कर लेना। ठीक है, used for people subject who आता है। Who are all those people, वो तमाम लोग कौन हैं। ठीक है, हुम जो है ये किसके लिए इस्तेमाल होता है, ये ऑब्जेक्ट के तौर पे इस्तेमाल होता है लोगों के लिए। To whom do you wish to speak, तुम किसकी, to whom do you wish to speak, तुम किसकी ख्वाहिश से बोलते हो या बोल रहे हो। ठीक है, विच आता है, ये भी ऑब्जेक्ट होता है, लेकिन इसका आप किस तरह इस्तेमाल करेंगे, which of your parents do you feel closer to. ठीक है, तुम अपने वालिदैन में किसको अपने ज़्यादा करीब समझते हो। वेयर जो है वो जगहों को रेफ़र करता है, where is my T shirt. When जो है वो टाइम को रेफ़र करता है। ठीक है, इस तरह आगे आप खुद ही देख लें। अब ये इंट्रोगेटिव pronoun है, इंट्रोगेटिव pronoun में भी ये हुज, विच, हु, हुम और व्हाट आता है। जैसे पीछे मैंने आपको बताया है ना relative pronoun, तो ये relative pronoun, इंट्रोगेटिव pronoun ये सेम ही है, लेकिन ये क्वेश्चन के तौर पे इस्तेमाल होता है। वो क्वेश्चन के तौर पे नहीं इस्तेमाल होते थे, वो क्वेश्चन वो subject और ऑब्जेक्ट दोनों के तौर पे इस्तेमाल होता है। इसमें whose, which, who, whom, what इस तरह के अल्फाज आ जाते हैं। ठीक है, whom do you go with, तुम किसके साथ गए थे। ठीक है, what is your name. ठीक है, इस तरह हु और हुज भी आ सकता है। हुज पेंसिल इज़ दिस, ये पेंसिल किसकी है। ठीक है, तो ऐसे जहाँ पे ये इस तरह के अल्फाज आ जाएं, हुज, विच, हु, हुम और व्हाट, तो ऐसे लफ्ज़ों को इंट्रोगेटिव pronoun कहते हैं, मतलब सवालिया pronoun कहते हैं। ठीक है, रिलेटिव और इंट्रोगेटिव सेम तकरीबन आपस में मिलते जुलते हैं, लेकिन वो जो है वो रेफ़र करता है subject को भी और ऑब्जेक्ट को भी। ठीक है, relative pronoun जो है वो रिलेशन को ज़ाहिर करता है और ये सिर्फ सवालिया के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। मैं आपको बार बार relative pronoun इसके साथ इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। ओके, तो दोस्तों ये थी pronoun और उसकी types. उम्मीद है आपको मेरे ये लेसन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर किसी भी जगह पे किसी भी kinds की आपको अगर समझ ना आई हो तो मैं आपको बार बार कह रही हूँ, मुझे कमेंट्स में लिख के ज़रूर बता दीजिएगा। ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़, गॉड ब्लेस you.